प्यार भरा सभी को नमस्ते। मैं हूं शालिनी वर्मा, आप सभी की दोस्त। आज आपको एक छोटा सा प्यारा सा switchword बताने जा रही हूं। साथ में दूंगी आपको एक एंजल नंबर जो देगा आपको स्ट्रेंथ। जब आप ऐसा फील कर रहे हो ना कि कहीं से कोई उम्मीद की किरण नहीं बची है, तो आप इस switchword को इस्तेमाल करेंगे, इस नंबर को इस्तेमाल करेंगे, वो आखिरी उम्मीद की किरण भी आपको जरूर दिखने लगेगी। हम शुरुआत करते हैं। आपका जो switchword है, नंबर इसमें से देखकर ही बताऊंगी, काफी बड़ा सा नंबर है मगर बड़ा ही पावरफुल नंबर है। switchword जो आप चैंट करेंगे वो है CITADEL. CITADEL, ठीक है, CITADEL ये है। छोटा सा switchword है, मगर इसके यूजेस देखेंगे ना तो हर व्यक्ति को ये लगेगा कि ये तो हमारा वर्ड है, हमें यूज करना ही करना है। क्यों? क्योंकि समय समय पे लाइफ में ऐसी सिचुएशन सबके साथ आती है। कोई घबरा जाता है, दूसरों को बताने लगता है, कोई उसको फेस करता है ब्रेवली। तो CITADEL क्या क्या करेगा पहले इसको जान लीजिए, फिर लगेगा हर व्यक्ति को कि ये तो मेरे लिए ही बता दिया आज। वर्ड है CITADEL, क्या करेगा? CITADEL डिफ्यूज कर देगा वीकनेस आपके अंदर की। किसी भी कारण से अगर आप अपने आप को वीक महसूस कर रहे हैं कि मैं अब कुछ नहीं कर सकता, कोई सिचुएशन मेरे हाथ में नहीं बची है, अब मैं इतना पैसे में कर्जे में दब गया हूं कि मैं बाहर निकल ही नहीं सकता, अब रिलेशनशिप इतना खराब हो गया है कि अब सही हो ही नहीं सकता, बच्चे बात नहीं सुनते, अब सही हो ही नहीं सकते, तो जहां पर वीकनेस हो, जहां पर होपलेसनेस हो, वहां पर यह वर्ड आ जाता है CITADEL. अगर आपको ऐसा लगने लगा है कि बहुत कमजोर, आप अपने आप को बड़ा ही वीक फील करते हैं, होपलेस मतलब नाउम्मीद हो चुके हैं, तो वहां पर आपको चैंट कर लेना है CITADEL, आपका वर्ड है CITADEL. इसके अलावा जहां पर आपको पता ही नहीं है कि रास्ता क्या है, कौन से रास्ते चलना है जिससे आप निकल पाए। जीवन में कभी-कभी हम ऐसे दोराहे पे खड़े हो जाते हैं, रास्ता समझ में नहीं आता किस इस रास्ते जाएं कि इस रास्ते जाएं, ऐसा करें तो ये नाराज, वैसा करें तो वो नाराज। तो जब समझ में ही नहीं आ रहा रास्ता कि किस तरफ जाना है, एक दो दिन चैंट कर डालिए CITADEL, रास्ता दिखने लगेगा, मिलने लगेगा, खुलना शुरू हो जाएगा, किस तरफ जाना है अपने आप समझ में आने लगेगा। तो ये है CITADEL वर्ड का जादू जो हर के लिए कहीं ना कहीं यूज जरूर होगा। दूसरा इसका यूज है, ये वर्ड आपको देगा सिक्योरिटी, ये वर्ड आपको देगा स्ट्रेंथ, ये वर्ड आपको देगा स्टेबिलिटी। तो जहां पर भी सिक्योरिटी, स्ट्रेंथ, हिम्मत, ताकत की जरूरत हो, सुरक्षा की जरूरत हो, वहां पर आपका वर्ड ये वाला आपको चैंट करना है, ये switchword आपको चैंट करना है। छोटा switchword है, सब लोग इसको याद रख ले क्योंकि ये डे टू डे लाइफ में यूज होगा। पता नहीं कब किस सिचुएशन से हम थकने लगे, हारने लगे, कहां पर हमको ऐसा लगे कि हे ईश्वर आप हमको बचा लो, आप हमको ताकत दो, हम में ताकत नहीं बची है। तो चैंट कर डालिए CITADEL. CITADEL आपको वही ताकत देगा, इनर स्ट्रेंथ देगा कि आप उस परिस्थिति का सामना कर सकें। तीसरी सिचुएशन, आपके अंदर एक ऐसा डिफेंस सिस्टम क्रिएट कर देगा जिससे प्रॉब्लम को आप फेस कर सकें। मैं हमेशा हर व्यक्ति को बोलती हूँ, जो लोग मुझे कॉल्स करते हैं कि हम तो ना उम्मीद है, अब हमारे पास कोई रास्ता नहीं है, मैं हमेशा बताती हूँ कि आप लड़िए, सिचुएशन सबके जीवन में आती है। ऐसा नहीं है कि आज मैं बता रही हूँ तो मेरे जीवन में प्रॉब्लम्स नहीं आती, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हर व्यक्ति की लाइफ में प्रॉब्लम्स आती हैं, हर तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं सबके जीवन में। तो ये वर्ड की चैंटिंग क्या करेगी, एक डिफेंस सिस्टम आपके अंदर क्रिएट कर देगी कि आप उस सिचुएशन से लड़ सके, एक फाइटिंग मोड में आ जाएंगे, एक फाइटिंग स्पिरिट आ जाएगी आपके अंदर कि नहीं मैं सामना कर सकती हूँ, यस आई कैन डू. तो ये चीज आनी बहुत जरूरी है क्योंकि जहां आप ताकत खो देते हैं ना, वहां पर अपनी स्ट्रेंथ खो देते हैं। समझ लीजिए आपने अपनी ताकत खो दी, अपना जो इनर स्ट्रेंथ है अगर आपने उसको लूज कर दिया ना, तो आप किसी भी सिचुएशन को फेस नहीं कर सकते हैं। तो ये आपको क्या देगा, इनर स्ट्रेंथ देगा और फाइटिंग मोड में ला देगा। बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज, ठीक है। इसके अलावा अगला पॉइंट, जब भी कभी न्यू स्टार्ट करना हो, सब कुछ खत्म हो गया, अब हमको न्यू स्टार्ट करना है, तो न्यू स्टार्ट करना है तो कुछ दिन चैंट करना शुरू कर दीजिए CITADEL, आप नई स्टार्ट कर पाएंगे, न्यू बिगिनिंग्स, न्यू अपॉर्चुनिटी, सारे रास्ते खुलने लगेंगे। यानी जीवन में जब करनी हो एक नई शुरुआत, तब भी आपका वर्ड है ये। आपको चैंट करना है, चैंट करना शुरू कर दीजिए और फिर अपने काम में लग जाइए, क्योंकि एक तरफ तो आपको ये स्ट्रेंथ देता चला जाएगा, दूसरी तरफ आपको अपॉर्चुनिटीज देगा, तीसरी तरफ ये आपके लिए रास्ते खोलता चला जाएगा। अपॉर्चुनिटीज भी दे रहा है और दिखा भी रहा है कि भाई इस रास्ते पे चलो, इस वर्ड की चैंटिंग से ये मैजिक होगा। और क्या करेगा, ये वो उम्मीद की किरण देगा, वो एक रास्ता दिखा देगा, एक किरण दिखा देगा जहां से आपको समझ में आ जाए कि अभी तो, अभी तो पिक्चर बाकी है। यानी चाहे आप कितना भी होपलेस हैं अपनी लाइफ से, लेकिन ये वर्ड की चैंटिंग खुद आपके अंदर आपको वो उम्मीद की किरण जगा देगी कि नहीं ठीक है, प्रॉब्लम्स हैं तो है, लेकिन अभी कुछ किया जा सकता है। तो वो एक उम्मीद की किरण अगर किसी के अंदर जाग जाए ना, तो वो सब कुछ कर सकता है। तो ये वर्ड आपके अंदर वो उम्मीद की एक किरण दिखा देगा आपको कि अभी वो दूर एक लाइट दिख रही है ना, वो है वहां पर, अंधेरा बीच में जरूर है, लेकिन वो जो दूर एक लाइट जल रही है वहां तक अभी अगर आप पहुंच गए तो आपको सब कुछ ठीक हो जाएगा। इस अंधेरे को पार करके रोशनी है, तो ये वर्ड आपको वो रोशनी की किरण दिखा देगा। और क्या करेगा, आपको देगा पीस। चाहे आप कितना टेंशन में है, स्ट्रेस, डिप्रेशन में है, इस वर्ड की चैंटिंग आपको देगी पीस। कितनी भी परेशानियों में आप घिरे हो, कुछ दिन इसको चैंट कर लो, आपको देखो कैसे अच्छा मेंटल पीस मिलने शुरू हो जाता है। तो ये तो बात हो गई switchword की। CITADEL मैजिक है, आप इसको चैंट करके देखिए, आपको बड़े सारे एक पॉजिटिविटी आपके ऑरा में, एक पॉजिटिविटी आपके जीवन में आनी शुरू हो जाएगी। अब हमने बात की थी नंबर्स की, तो आज जो आपको नंबर दे रही हूं, दो नंबर दे रही हूं। पहला नंबर वन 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 वन, डबल वन डबल वन, ये क्या करता है, न्यू अपॉर्चुनिटीज देता है, नए रास्ते खोलता है। मतलब जीवन में जब करनी हो नई शुरुआत तो डबल वन डबल वन आपका नंबर है, पहला नंबर। दूसरा जो नंबर आज आपको दे रही हूं वो है nine one three seven one eight nine five. ये नंबर क्या करेगा, ये नंबर ये करेगा कि जो प्रॉब्लम्स जीवन में आनी थी वो आ गई, अब वो प्रॉब्लम्स रिपीट नहीं होंगी। तो हमने क्या किया, नई शुरुआत के लिए नंबर लिख लिया, साथ में दूसरा नंबर भी लिख दिया कि अब जो होना था सो हो चुका, अब वो रिपीट नहीं होगा, और नई शुरुआत की तरफ हम बढ़ने लगे। तो ये है मैजिक इन नंबर्स का। किसी भी कलर के पेन से इस नंबर को लेफ्ट बॉडी पार्ट में लिखिए, चैंटिंग करिए, साथ में बना दीजिए एनर्जी सर्कल भी। एनर्जी सर्कल इसीलिए इंपॉर्टेंट होता है कि आप उससे 24 आवर्स ब्रॉडकास्ट कर सकते हैं। जब आप चैंट नहीं भी कर रहे तब भी आपको एनर्जी मिल रही है। तो सबसे पहले अपना नाम लिखिए सफेद कागज पे सर्कल करके ऊपर अपना नाम, फिर लिख दीजिए CITADEL, उसके बाद ये दोनों नंबर्स लिख दीजिए जो मैंने आपको दिए हैं। मैजिक देखिए इस वर्ड का। तो साथियों, मैं हूं शालिनी, आप सबकी दोस्त। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। बहुत सारा प्यार और नमस्ते।